Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं Chhattisgarh government medical college cut off rank क्या हो सकता है 2023 के लिए, इसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। पूरा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि क्या आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, इस पर आपको बहुत सटीक जानकारी मिलेगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, वहाँ पर आपको गूगल पर सर्च करना है परमेश्वरी मैम। इसको आपको सर्च कर लेना है। इस तरह से परमेश्वरी मैम आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको परमेश्वरी मैम डॉट टेक इसको आपको ओपन कर लेना है। तो इस तरह से ये वेबसाइट आपको ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि Chhattisgarh government medical college MBBS cut off 2023, NEET government medical cut off 2023, इसको आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर से आप पूरा समझ पाएंगे कि गणित आपको किस तरह से कौन सी सीटें मिल सकता है, कहाँ आपको काउंसलिंग पर अप्लाई करना है, इन सब चीज़ों की जानकारी यहाँ से आपको मिल पाएगा। Chhattisgarh government medical college MBBS cut off 2023, यहाँ से आप देख सकते हैं state quota MBBS cut off 2023। Chhattisgarh government medical college cut off list 2023 और 2022 का तुलनात्मक विश्लेषण सबसे पहले यहाँ पर आपको परिचय दिया गया है। तो इसको आप ध्यान से पूरे पोस्ट को पढ़ेंगे तो आपको कॉलेज की सारी डाउट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं 2023 का कट ऑफ, 2022 का कट ऑफ। सबसे पहले हम लोग 2022 के कट ऑफ से जानकारी लेते हैं कि आपको समझ में आएगा कि 2022 में हुआ क्या था और 2023 में क्या हो सकता है। तो इसमें कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखना है, इसको देखना है। तो यहाँ पर आपको कैटेगरी दिया गया है, सीट दिया गया है और कट ऑफ मार्क्स दिया गया है। तो मेन फैक्ट करता है आपकी सीटों की संख्या, पिछले बार कितना था, इस बार कितना रहेगा, और यहीं से आपके कट ऑफ मार्क्स बनेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जनरल कैटेगरी, पिछली बार 2022 का कट ऑफ क्या था, चार सौ इकहत्तर सीटें पिछले बार था, मतलब सीटों की संख्या यूआर के लिए ज़्यादा था, चार सौ इकहत्तर, पाँच सौ तेरह अंक कट ऑफ स्कोर रहा पिछली बार जनरल कैटेगरी के लिए। फिर ओबीसी के लिए एक सौ छप्पन सीटें, पाँच सौ आठ अंक पिछले बार कट ऑफ स्कोर रहा। एससी कैटेगरी के लिए तीन सौ निन्यानवे, अप्रॉक्सीमेटली चार सौ और सीटों की संख्या थी एक सौ छिहत्तर, वन सेवेंटी सिक्स सीटें थी। उसके बाद ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ ग्यारह सीटें, चार सौ उनचास अंक कट ऑफ मार्क्स था, साढ़े चार सौ अंक कट ऑफ मार्क्स था पिछली बार। फिर एसटी कैटेगरी के लिए दो सौ आठ सीटें और तीन सौ चौदह अंक कट ऑफ स्कोर रहा पिछली बार का। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी चीज़ों को आप पढ़ पाएंगे ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी कॉलेज आपको मिलेगा। कुछ आपके प्रश्न उत्तर होते हैं, उनके आपको यहाँ पर जवाब मिल जाते हैं। पूरी चीज़ें यहाँ पर आप आसानी से पढ़ पाएंगे, आपके सारे डाउट यहाँ से आपको क्लियर हो जाएंगे कि आपको कौन से कॉलेज मिलेगा, जेएनएम मिलेगा या सिम्स कॉलेज मिलेगा या महासमुंद का, कांकेर का, जगदलपुर का। आप कहीं से भी ये इस कैटेगरी यहाँ से इस पोस्ट को पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं दो हज़ार तेईस के कट ऑफ मार्क्स क्या रहेंगे, क्या एक्सपेक्ट करें इस साल, क्योंकि पिछले साल की हम लोगों ने कट ऑफ स्कोर देख लिए। अब बात करते हैं कि उसी तरह से हम कट ऑफ्स को अनुमान लगाएंगे जैसे दो हज़ार बाईस में कट ऑफ स्कोर रहा। इस बार बात करें जनरल कैटेगरी की तो सीटों की संख्या यहाँ पर कम हो गई है। इस बार तीन सौ इक्यासी सीट रह गए, पिछले बार चार सौ इकहत्तर सीटें थी तो तीन सौ इक्यासी सीट है। तो यहाँ पर अब क्या होगा, कट ऑफ स्कोर बढ़ जाएगा। यानी कि पिछली बार अगर कट ऑफ की बात करें तो पाँच सौ तेरह रहा, तो इस बार कट ऑफ स्कोर हो सकता है पाँच सौ बीस अंकों से पाँच सौ तीस अंकों तक कट ऑफ स्कोर जा सकता है जनरल कैटेगरी के लिए। अब बात करते हैं ओबीसी का, तो ओबीसी का पिछली बार अगर सीटों की संख्या देखें तो एक सौ छप्पन, इस बार तीन सीटें कम हो गई है एक सौ तिरपन। अगर कोई सीटें बढ़ती नहीं है तो इसी तरीके से आपका सेट रहने वाला है। ये डिपेंड करता है सीजीडीएमई की ऑफिशियल वेबसाइट पर सीटों की संख्या आप जांच कर सकते हैं, वहां से आप वेरीफाई और पुष्टि कर सकते हैं कि इस बार सीटें क्या होगी। ऑफिशियल वेबसाइट पर सीटें आएगी तभी जानकारी मिलेगा, अन्यथा कोई बदलाव नहीं होगा। तो ओबीसी के लिए पिछली बार कट ऑफ स्कोर था आपका पाँच सौ आठ, इस बार हो सकता है तीन ही सीट आपका कम हो रहा है, तो यहाँ पर हो सकता है आपके पाँच सौ पंद्रह से पाँच सौ पच्चीस अंक तक आपका कट ऑफ मार्क्स जा सकता है। मिनिमम आपका 515, मैक्सिमम आपके 525। अब बात करते हैं एससी कैटेगरी के लिए। एससी कैटेगरी का भी यहाँ पर सीटों की संख्या कम हुआ है, 176 सीटें पिछली बार, अब की बार है 131 सीटें, यानी कि सीटों की संख्या कम हो रही, यानी कि इसका भी cut off score, cut off marks बढ़ेगा। यानी कि पिछली बार आपके 400 अंक तक आपको मिल गए थे एससी कैटेगरी के लिए, इस बार इसका कट ऑफ मार्क्स होगा 420 अंक से लेकर 430 अंक हो सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको। ईडब्ल्यूएस का पिछली बार 111 सीटें, इस बार दो सीटें कम होकर 109 सीट रह गई है। इसके लिए कट ऑफ क्या अनुमान कर सकते हैं ईडब्ल्यूएस कमज़ोर विद्यार्थियों के लिए, यानी कि जो जनरल कैटेगरी के लिए होते हैं। ईडब्ल्यूएस 109 सीटें, पिछली बार 111 सीटें। कट ऑफ मार्क्स पिछली बार की बात करें तो चार सौ उनचास था, यानी कि इस बार बढ़ेगा कट ऑफ मार्क्स, यानी कि 460 अंकों से 470 अंकों के बीच में आपको गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज मिलने की संभावना रहेगा यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। अब बात करते हैं एसटी की सीटें क्या हुई है, तो एसटी की सीटें आप पिछली बार देख सकते हैं कि 208 सीट था पिछली बार, 208 सीटें, 314 कट ऑफ स्कोर। तो इस बार आपकी सीटों की संख्या यहाँ पर एसटी कैटेगरी के लिए बढ़ गई है, यानी कि इसका है इसका कट ऑफ मार्क्स और कम हो जाएगा। पिछली बार कट ऑफ की बात करें तो 314 था गवर्नमेंट एमबीबीएस कॉलेज छत्तीसगढ़ में, तो इस बार क्या हो सकता है इसकी कट ऑफ मार्क्स बात करते हैं कि बहुत सीटें यहाँ पर बढ़ गई है एसटी के लिए, तो इसका कट ऑफ स्कोर 290 से 310 के बीच में रहेगा। इस तरह से आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना यहाँ से आप देख सकते हैं। और इस पोस्ट अगर अच्छा लगे तो यहाँ पर चैनल को फॉलो भी कर लेंगे ताकि आपको और भी पोस्ट यहाँ पर मिलता ही रहेगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो तो वो कमेंट बॉक्स पर करें ताकि हमको समझ में आ जाए आपको कौन सी प्रश्न का जवाब चाहिए। तो thanks for watching, subscribe the channel, thank you so much.